Hello everyone, welcome to Krishna coaching online classes. तो हम डिस्कस कर रहे हैं Geography की क्वेश्चन सीरीज, जिस पे हमने इंडियन Geography को फिनिश कर दिया। लगभग हमने 12 पार्ट में उसको डिवाइड करके पढ़ा, जिस पे अलग-अलग पार्ट में हमने अलग-अलग टाइप के क्वेश्चंस को डिस्कस किया और हर टाइप के क्वेश्चंस को हमने टच किया। और अभी हम स्टार्ट करेंगे वर्ल्ड Geography से, ठीक है। तो वर्ल्ड Geography से हमने स्टार्ट किया है, टाइप 1 से हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे। और वर्ल्ड Geography में भी आपको मैप की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होगी, बिना मैप से आप क्वेश्चन को बिल-, बिल्कुल भी अच्छे तरीके से नहीं समझ पाएंगे। तो I hope आपके पास मैप ज़रूर होगा। तो चलिए क्वेश्चन को स्टार्ट करते हैं। क्वेश्चन क्या है, where is the island of Man located? तो iron, uh, island of Man located कहाँ पे है? Between Northern Ireland and England. First option ही इसका राइट आंसर है, ठीक है। तो मैप में जब आप देखोगे नॉर्दर्न, आयरलैंड और इंग्लैंड, <clears throat> ठीक है, तो आसपास की जो चीज़ें हैं, जैसे जो इंग्लैंड है उसके आप ईस्ट में देखोगे नॉर्थ सी पड़ता है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए, कई बार एग्जाम में इसके बारे में भी पूछ दिया जाता है कि नॉर्थ सी जो है वो कहाँ पे है। खासकर, अ, स्टेट लेवल के या पीसीएस के जो एग्ज़ाम होते हैं या फिर यूपीएससी के जो एग्ज़ाम होते हैं, उस पे मैप बेस्ड क्वेश्चन जो है बहुत बार पूछे जा चुके हैं। जैसे नॉर्दर्न सी या नॉर्थ सी के बारे में, उत्तर सागर के बारे में जब पूछा जाता है तो पूछा जाता है कि कौन से कंट्रीज़ की बाउंड्री इसको टच करती है, ठीक है। तो जब आप मैप में इस टाइप के क्वेश्चन देखते हैं तो आसपास की चीज़ों को भी जरूर देख लिया करें, ठीक है। तो आइलैंड ऑफ मैन कहाँ पे है? ये नॉर्थ आयरलैंड और इंग्लैंड के बीच में लोकेटेड है। देखो, द आइल्स ऑफ मैन या फिर otherwise known simply as Man is a self governing British crown dependency, okay, located in the Irish Sea between the island of Great Britain and Ireland within, uh, the British Isles. The closest land is southern Scotland, ठीक है। तो मैप में जब आप देखोगे तो ये सारी चीजें आपकी क्लियर हो जाएंगी। It is the 52 kilometres long and at its widest point जो है, वाइडेस्ट पॉइंट जो है 22 किलोमीटर ये वाइड है। The United Kingdom is responsible for the islands defence and ultimately for good governance and for representing the island is international forums, ठीक है। तो while the island own parliament and government have competence over the all domestic matter, okay. तो ये आपने देख लिया कि कहाँ पे लोकेटेड है ये कंट्रीज भी आप लोगों ने देख ली। तो बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे।
देखो, where are most of the earth's active volcano concentrated? तो कहाँ पे है एक्टिव सबसे ज़्यादा जो अर्थ के एक्टिव वोल्केनो है वो कहाँ पे है? यूरोप, पैसिफिक ओशियन, अफ्रीका या फिर साउथ अमेरिका। तो राइट आंसर है इसका पैसिफिक ओशियन। जब आप मैप देखोगे, वर्ल्ड मैप देखोगे, मैप में आप पैसिफिक ओशियन को देखोगे, प्रशांत महासागर को, कि कहाँ कहाँ से ये किन किन स्टेट में ये टच करता है, किन किन कंट्रीज में ये टच करता है, तो वहाँ पे आपको एक रिंग्स ऑफ फायर जिसको बोला जाता है, वो सबसे ज़्यादा एक्टिव वोल्केनो वहीं पे है, रिंग्स ऑफ फायर जिसको बोला जाता है। देखते हैं इसके बारे में। देखो, the Pacific ring of fire is an area where a large number of earthquakes and volcanic eruptions occur in the basin of Pacific Ocean. तो कई बार एग्जाम में पूछा जाता है रिंग्स ऑफ फायर, तो रिंग ऑफ फायर कहाँ पे है? ये लोकेटेड है अ, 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 प्रशांत महासागर में या फिर पैसिफिक ओशियन में। ठीक है, तो in a forty thousand kilometre horseshoe shape है ये, इट इज, ठीक है, तो ये भी आपने याद रखना है कि कौन सी शेप है, हॉर्स शू शेप है। It is associated with a nearly continuous series of ocean trench, volcanic arcs and volcanic belt and a plate movement. ठीक है, seventy percent, seventy five percent of the world's active and dormant volcanoes ये यहीं पे हैं। It is sometimes called the circum Pacific belt और द सर्कम पैसिफिक सेस्मिक बेल्ट भी इसको बोला जाता है। About 90% of the world's earthquake and eighty पर, uh, eighty one percent of world's largest earthquakes occur along the ring of fire. ठीक है, तो यहीं पे सबसे ज़्यादा आते हैं। और ये कहाँ पे सबसे ज़्यादा, कहाँ कहाँ से ये रिंग्स ऑफ फायर है, ये Java to Sumatra, through the Himalayas, Mediterranean Sea and out of the Atlantic. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें आप मैप में देखोगे तो आपको ये सारी समझ आ जाएगी। जो सुमात्रा है, यहाँ से आप इसको देखोगे कि, अ, सुमात्रा जावा से होते हुए, और दूसरा जो, अ, यूएसए है और जो मतलब जो नॉर्थ अमेरिका है, जो साउथ अमेरिका का जो वेस्ट साइड है, ठीक है, वो भी प्रशांत जो पैसिफिक ओशियन है, नॉर्थ पैसिफिक ओशियन वहाँ पे पड़ता है। तो यहाँ तक ये सारी की सारी जो बेल्ट है, ठीक है, जो पैसिफिक रिंग है, अ, रिंग ऑफ फायर है, ये सारी ये चीज़ यहाँ पे फैली हुई है और इसी चीज़ में पूरी ये अर्थक्वेक आते हैं या फिर वॉल्केनिक इरप्शन होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। The savanna find its ideal condition of growth in, UPSC में आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा हुआ है इसके बारे में। सवाना जो ग्रासलैंड है ये भी आपको पता होना चाहिए कि सवाना जो ग्रासलैंड है वो कहाँ पे है, वो है अफ्रीका में वो पड़ती है, ठीक है। तो इसका राइट आंसर है, देखो क्या होता है सवाना में, hot humid climate with long dry season, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर थ्री इसका राइट आंसर है। कई बार क्वेश्चन ऐसा स्टेटमेंट दी जाती है कि hot humid climate with long dry season, तो बताओ ये कौन, कौन सा, ये कहाँ पे, ये कौन सी ग्रासलैंड में या कौन सी ये, अ, जगह है जहाँ पे इस टाइप का क्लाइमेट मौजूद होता है, ठीक है। तो सवाना इसका राइट आंसर हो-, होगा। तो देखते हैं इसके बारे में। देखो, savanna formations find a favourable growth in form of a hot sub humid tropical climate, a dry season and a rainy season with an average annual temperature between 22 and 27. A savanna is a rolling grassland scattered with shrub and isolated tree, which can be found between a tropical rainforest and desert biome. Not enough rainfall on a savanna to support forest. Savannas are also known as tropical grassland. ठीक है, तो ये ग्रासलैंड कहाँ पे है? ये अफ्रीका कॉन्टिनेंट में है। They are found a wide band of either side of equator. तो अभी आप देखोगे इक्वेटर के पास ये पड़ते हैं। On the edge of tropical rain forest, savannas have warm temperature year round. There are actually two very different season in a savanna. कौन कौन से हैं? वेरी लॉन्ग ड्राई सीजन जो कि विंटर में पड़ता है, एंड वेरी वेट सीजन जो होता है वो समर में होता है। ठीक है, तो कई बार स्टेटमेंट्स आपसे पूछ ली जाती है एग्जाम में, फिर आपको बताना होता है कि ये ऐसा टेम्परेचर जो है वो कहाँ पे होता है। ठीक है, तो एक्सप्लेनेशन को भी आपने ध्यान से इसको एक बार पढ़ लेना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is Lake Superior the largest fresh water, fresh water lake in the world? तो कहाँ पे है? एक तो आपको ये पता होना चाहिए कि लार्जेस्ट फ्रेश वाटर लेक कौन सी है, लेक सुपीरियर है। और ये कहाँ पे लोकेटेड है? यूएसए, ब्राजील, कनाडा या फिर रशिया। तो राइट आंसर है इसका यूएसए। ओके, तो देखो, Lake Superior is the largest of the five traditionally demarcative lakes of the North America in the bounded to the north by the Canadian province of और, uh, Ontario and US state of Minnesota.
And the south by the US state of Wisconsin and Michigan. It is the generally considered the largest freshwater lake in the world by surface area. Lake Superior is the largest freshwater lake in the world in area. <coughs> Sorry. If Lakes Michigan and Huron are taken separately, ठीक है, एंड द थर्ड लार्जेस्ट जो है वॉल्यूम वाइज जो है ये वाटर है behind lake water sorry Lake Baikal in Siberia. तो लेक बैकाल जो है सबसे डीपेस्ट लेक है साइबेरिया में, कंट्रीज पड़ती है ये रशिया, ठीक है। और टंगानिका जो है ईस्ट अफ्रीका में है, ये कहाँ पे है? ये है तंजानिया। तंजानिया आप अफ्रीका कॉन्टिनेंट में देखेंगे ईस्ट साइड में तो आपको तंजानिया मिलेगा। The Caspian Sea while larger than Lake Superior in both surface area and volume is brackish. देखो अगर क्वेश्चन आता है कि लार्जेस्ट लेक जो है वो कौन सी है, तो इसका राइट आंसर होगा लेक कैस्पियन सी, ठीक है। तो ये सी नहीं है, ये एक लेक में इसको गिना जाता है, ये आपने याद रखना है। और लेक सुपीरियर जो है वो एक फ्रेश वाटर लेक है, और जो कैस्पियन सी है ये एक खारे पानी की आपको इसको लेक बोल सकते हो, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। सबसे बड़ी जो लेक है वैसे वो कैस्पियन सी है, लेकिन वो एक खारे पानी की है। देखो, which of the following rivers flow in Germany? तो शीन, बोल्गा, डेन्यूब या फिर थेम्स। तो राइट आंसर है इसका डेन्यूब रिवर। तो डेन्यूब रिवर जो है वो जर्मनी में वो फ्लो करती है, ठीक है। तो इसके बारे में देख लेते हैं। बाकी आ, बोल्गा जो रिवर है वो कहाँ पे है? ये है रशिया की जो रिवर है, ठीक है। देखो, the Danube river is a river in central Europe, ठीक है। तो सेंट्रल यूरोप में ये पड़ती है। The continent second largest after the Volga river, ठीक है। तो ये आपने इसके बारे में याद रखना है। Classified as the international waterways, it originate in the town of an international waterways.
ठीक है, तो it originate in the town of, कौन सा टाउन है ये? Däunsingen, which is in the Black Forest of Germany. ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा जाता है कि ब्लैक फॉरेस्ट जो है वो कहाँ पे है, तो इसका राइट आंसर होगा जर्मनी में। ठीक है, the Danube then flows south east for अट्ठाईस सौ बहत्तर kilometre, passing through the central European capital before emptying into the Black Sea. ठीक है, तो ब्लैक सी में ये गिरती है और ब्लैक सी के बारे में भी आपको पता होना चाहिए कि ब्लैक सी जो है वो कहाँ पे है। यूपीएससी में ये क्वेश्चन आ, आ, आ चुका है एक बार कि ब्लैक सी जो है वो कौन-कौन सी कंट्रीज के साथ टच करता है। ठीक है, तो आपने एक बार मैप में ब्लैक सी को देखना है, यूक्रेन, तुर्की, ठीक है, रशिया, ये सारे जो हैं इसके साथ टच करते हैं, रोमानिया, बुल्गारिया। ठीक है, तो एक बार आपने मैप में इसको अच्छे से देखना है और कौन-कौन सी जो कंट्री है इसके साथ टच करती है। <clears throat> ठीक है, तो ये कहाँ कहाँ से ये रिवर पास होती है, तो ये भी आप एक बार इसको देख सकते हो। रोमानिया, हंगरी, जर्मनी, स्लोवाकिया या फिर बुल्गारिया, ठीक है, मालदोवा। ठीक है, तो ये रिवर के बारे में आपको पता होना चाहिए। थेम्स जो है ये कहाँ की रिवर है? ये इंग्लैंड की सबसे बड़ी रिवर है और कई बार पूछा जाता है कि लंदन जो है वो कौन सी रिवर के, अ, बैंक पे बसा हुआ है, तो राइट आंसर होगा इसका थेम्स। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। What is the longest mountain range in the world above sea level? तो देखो लॉन्गेस्ट यहाँ पे माउंटेन रेंज पूछा हुआ है। अगर हाईएस्ट पूछा होता तो आपको पता है हिमालयस जो है वो हाईएस्ट माउंटेन रेंज है, लेकिन लॉन्गेस्ट जो माउंटेन रेंज है वो कौन सी है? वो है एंडीज माउंटेन। ठीक है, तो एंडीज माउंटेन इसका राइट आंसर है। ये कहाँ पे पड़ते हैं? ये पड़ते हैं जो साउथ अमेरिका कॉन्टिनेंट है वहाँ पे ये पड़ते हैं। और आल्प्स जो, अ, माउंटेन है वो यूएसए में पड़ते हैं। और प्रिनेस जो माउंटेन है ये कहाँ पे पड़ते हैं? ये पड़ते हैं यूरोप में, और मेनली ये स्पेन, स्पेन एंड फ्रांस के बिटवीन पड़ते हैं। ओके, तो ये भी आपने इनके बारे में थोड़ा आपको आइडिया होना चाहिए। ए माउंटेन रेंज और mountain belt is a geographic area containing numerous geological related mountains above sea level and Andes is usually considered the world longest mountain system. सात हजार किलोमीटर तक ये फैले हुए हैं। The Himalaya range contains the highest mountain. ठीक है, तो ये आपने याद रखना कि हाईएस्ट जो है वो हिमालय है और लॉन्गेस्ट जो है वो एंडीज है।
ठीक है, the world's longest mountain system is known as ocean ridge, जिनको ओशियन रिज बोला जाता है, which is a chain of mountains that run over the sea floor of five ocean around the world. It has a length of 65,000 kilometre. ठीक है, and the total length system कितना है इनका, 80,000 kilometre. The Andes is the world longest mountain system on the surface of a continent. Okay, it is the, uh, 7,000 kilometre length and की to clarify, the Andes is the world largest chain of mountains above the sea level. ठीक है, तो आपने जनरली इतना सा याद रखना है कि जो लार्जेस्ट माउंटेन रेंज या हाईएस्ट माउंटेन रेंज और लॉन्गेस्ट माउंटेन रेंज जो है वो कौन सी है और ये कौन से कॉन्टिनेंट में ये पड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम चलते हैं। Where is Normandy beach located? तो नॉर्मेंडी बीच कहाँ पे है? फ्रांस, नीदरलैंड, स्पेन या फिर बेल्जियम? तो राइट आंसर है इसका फ्रांस। ठीक है, तो देखो Normandy is a geographical region corresponding to the former duchy of Normandy. The continental territory covers 30,627 kilometre square and form of the preponderant part of Normandy and roughly 5% of the territory of France. ठीक है, uh, the region is bordered along the northern coast by English Channel. <clears throat> देखो इंग्लिश चैनल, मैप में आप इंग्लिश चैनल देखो, क्योंकि क्वेश्चन आ जाता है कि जो <clears throat> सी वाटर से या फिर जो इंग्लिश चैनल है या फिर जो लंदन है या पेरिस है या फिर फ्रांस है या फिर इंग्लैंड है, इसको कौन सा चैनल जो है वो कनेक्ट करता है? तो राइट आंसर है इसका इंग्लिश चैनल। तो इंग्लिश चैनल जो है इन दोनों के बीच में पड़ता है। जब आप मैप में देखोगे तो ये क्वेश्चन पूछा जा, जा चुका है कई बार कि इंग्लिश चैनल जो है किन दो कंट्रीज के बीच में है। ओके, तो there are also long stretches of beach in the centre of region during the second world war. D D Day landings on the Normandy beach under the code name operation Neptune. ठीक है, तो नेपच्यून ऑपरेशन चला था उस time. Started the lengthy battle of the Normandy which result in the liberation of the Paris, the restoration of French Republic and was a significant turning point of the war. Okay, match करेंगे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ठीक है, यहाँ पे कुछ सिटीज दी हुई है और रिवर यहाँ पे दी हुई है। <clears throat> तो देखो क्वेश्चन है और रॉटरडैम, एम है ये यहाँ पे रॉटरडैम है ये, ठीक है। तो ये कहाँ पे है, पहले तो आपको पता होना चाहिए, ये सिटी है नीदरलैंड की, कौन सी रिवर पे ये, तो इसका राइट आंसर है राइन। राइन रिवर के किनारे ये बसा हुआ है। पेरिस, पेरिस जो है वो शीन रिवर के किनारे बसा हुआ है। बुडापेस्ट ये जर्मनी, सॉरी हंगरी की ये कैपिटल है, और ये कौन सी रिवर के किनारे है, तो ये है डेन्यूब। और वॉशिंगटन जो है यूएसए में वो है पोटोमैक, ठीक है। तो इस प्रकार हमारा आंसर जो हो जाता है वो होता है थ्री, ठीक है। तो इस, इस टाइप के क्वेश्चन देखो <clears throat> जो मेजर सिटीज़ हैं और जो रिवर हैं, तो इस टाइप के क्वेश्चन कई बार सिंगल सिंगल भी आपसे पूछ ले जाते हैं। तो आपके देखो चार क्वेश्चन यहाँ पे क्लियर हो गए। तो आपने बड़े आराम से इनको देखना है और कौन-कौन से जो सिटी है किस किस मेजर रिवर के किनारे ये बसी हुई हैं ये भी आपको पता होना चाहिए। देखो the Seine is a 776 kilometre long river and an important commercial waterway within the Paris basin in the <coughs> sorry north of France. The Potomac river flow into the कहाँ पे ये Chesapeake Bay located along the mid Atlantic coast of the United States. The Rhine is a river that flows from Grisons in the eastern Swiss Alps to the, uh, North Sea coast in the Netherlands, and it is 12th longest river in the Europe. Germany, Austria, Switzerland, France, Netherlands are countries, uh, traversed by it. ठीक है, तो डेन्यूब रिवर जो है वो सेंट्रल यूरोप से बहती हुई जाती है। ये सेकंड लॉन्गेस्ट, uh, रिवर है after Volga, classified as an international waterway. ठीक है, तो ये रिवर्स के बारे में दिया हुआ है, ब्लैक सी के बारे में यहाँ पे भी दिया हुआ है। ठीक है, तो इसके बारे में आपने मैप में एक बार जरूर देखना है और एक्सप्लेनेशन को एक बार ढंग से पढ़ना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फिर से मैच, मैच करने के लिए है। तो देखो यहाँ पे भी सिटी है और रिवर्स दी हुई है। तो देखो पहला है बैंकॉक, तो बैंकॉक कहाँ पे है, ये है थाईलैंड में। तो ये कौन सी रिवर्स के किनारे बसा हुआ है, तो इसका राइट आंसर है चाओ।
ठीक है, और शंघाई, शंघाई जो है चाइना में है, तो ये कौन सी रिवर पे किनारे बसा हुआ है? ये है हवांगपू। ठीक है, और उसके बाद है ड्रेसडन। ड्रेसडन कहाँ पे है? ये है जर्मनी में, जर्मनी की एक सिटी है। तो ये जो बसा हुआ है ये एल्ब रिवर के किनारे बसा हुआ है। और जो मॉन्ट्रियल है ये कनाडा में है, और ये सेंट लॉरेंस रिवर जो है, ये आगे पीछे हो गया थोड़ा सा, तो सेंट लॉरेंस जो रिवर है यहाँ पे ये बसा हुआ है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन हो जाता है ऑप्शन नंबर वन, इसका राइट आंसर हो जाता है। ठीक है, तो Shanghai is the largest city by population in the People's Republic of China and the largest city proper by population in the world, located in the Yangtze River Delta in eastern China. Shanghai sits as the mouth of the Yangtze River in the middle portion of the Chinese coast. ठीक है, तो यांगजी रिवर के बारे में भी आपने याद रखना है। Bangkok is the capital of Thailand and the most popular city in the country. The city occupies, uh, 1568.7 kilometers in the Chao Phraya rivers. ठीक है, तो कहाँ पे? सेंट्रल थाईलैंड में वो पड़ती है। Dresden is the capital city of free state of Saxony in Germany. Okay, it is situated in a valley over the river Elbe near the, uh, Czech border. Montreal is located in the southern of the province of Quebec. The city proper covers most of the island of Montreal at the confluence of the Saint Lawrence and Ottawa rivers. ठीक है, तो ये आपने याद रखना है Saint Lawrence and Ottawa river के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, देखो dyke are specially constructed in. तो डाइक होता क्या है वैसे तो? डाइक एक बाँध जिसको हम बोल सकते हैं, जैसे बाँध बनाए जाते हैं, जैसे कोई रिवर्स आ जाती है, जो आपको पता है जैसे वो फ्लड का सबसे मेजर कारण बनता है, तो डाइक का इस्तेमाल जो है वो हॉलैंड में किया जाता है, नीदरलैंड में, जिसको नीदरलैंड बोला जाता है। तो यहाँ पे जो है वो तटबंध या बाँध बनाए जाते हैं जो कि उस फ्लड को रोकते हैं और जो नदी को एक प्रॉपर रास्ता देते हैं ताकि वो अपने रास्ते से इधर उधर भटके ना, ना और एक फ्लड का रीज़न ना बने। ठीक है, तो डाइक का सबसे ज़्यादा जो फ्लड से जो नुकसान होता है वो हॉलैंड को होता है, इसलिए जगह जगह पर जो है वो डाइक बनाए जाते हैं ताकि जो है कम से कम नुकसान हो सके। ठीक है, तो dyke are specially constructed in Holland, तो ये आपने याद रखना है इसके बारे में।
तो देखो, ए डाइक और dyke is geology, geology is a type of sheet intrusion referring to an geological body that cuts discordantly across planar walk rock structure such as bending or foliation and massive rock formation like igneous, magnetic, magmatic, uh, intrusion and salt deposits. Today, approximately 27% of the Netherlands is actually below sea level. ठीक है, This area is home to over 60% of the country population. ठीक है, the Netherlands, which is approximately the size of the USA state, ठीक है, तो Connecticut of the Massachusetts combined with the approximate average elevation of 11 meters. With the help of dikes, the Netherlands was able to reclaim land of settlement and also control flooding. ठीक है, तो आपने इतना सा डाइक के बारे में एक याद रखना है कि इनका मेन काम क्या होता है, फ्लड को रोकना होता है और लैंड की जो है सेटलमेंट करना होता है, ताकि जो कृषि योग्य जो भूमि होती है, जो एग्रीकल्चर लैंड होती है, वो बाढ़ से बहे ना, मतलब जो फ्लड से जो बर्बाद हो जाती है खेती, उसको रोकने के लिए भी डाइक का इस्तेमाल किया जाता है। और मेजर जो है वो इस तरीके का इस्तेमाल जो है नीदरलैंड में मैक्सिमम किया जाता है। ठीक है, तो यहाँ से आगे हम देखते हैं नेक्स्ट वीडियो में।